अफगानिस्तान से पाकिस्तान को मिली हार के बाद पाकिस्तान के कई पूर्व दिग्गज अपनी टीम मैनेजमेंट पर भड़ास निकाल रहे हैं। उन्हीं में से एक shoaib akhtar भी हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम इस वर्ल्ड कप में काफी बुरा प्रदर्शन कर रही है। इस वजह से पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर भी अपनी टीम पर भड़क गए हैं। पाकिस्तान की टीम अफगानिस्तान से पहली बार वर्ल्ड कप में एक वनडे मैच हार गई, जिसके बाद उनकी टीम को चारों तरफ से आलोचनाएं झेलनी पड़ रही है। पाकिस्तान के लिए सालों तक तेज गेंदबाजी करने वाले गेंदबाज shoaib akhtar ने भी पाकिस्तानी टीम मैनेजमेंट की खूब आलोचना की है। shoaib akhtar ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो पोस्ट करते हुए कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट आज जिस स्थिति में पहुंचा है और जहां पाकिस्तान क्रिकेट है, ये पिछले 20 से 30 सालों में लिए गए गलत फैसलों का नतीजा है। वही लोग लाते रहो, वही गलतियां करते रहो और तुम्हें एक ही तरह के रिजल्ट मिलते रहेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने कई अन्य दिग्गजों ने भी ऐसी ही आलोचनाएं की हैं। इस वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने अभी तक कुल 5 मैच खेले हैं, जिनमें से उन्हें 3 में हार और सिर्फ 2 मैच में जीत हासिल हुई है। पाकिस्तान टीम ने भारत, ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान से अपने मैच गंवा दिए हैं। अब उनका सेमीफाइनल में पहुंचना भी काफी मुश्किल लग रहा है। अफगानिस्तान से पाकिस्तान की टीम वनडे फॉर्मेट में कभी भी मैच नहीं हारी थी, लेकिन वर्ल्ड कप में हुए मैच में उन्हें पहली बार 8 विकेट से हार का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच हुए मैच में पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर में 7 विकेट खोकर 282 रन बनाए थे। इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी अफगानिस्तान की टीम ने 49 ओवर में सिर्फ 2 विकेट खोकर 286 रन बना दिए और 8 विकेट से मैच को अपने नाम कर लिया। अफगानिस्तान की ओर से ओपनर्स ने अच्छी शुरुआत की और पहले विकेट के लिए 130 रनों की शानदार साझेदारी की। अफगानिस्तान की ओर से 3 बल्लेबाजों ने अर्धशतकीय पारियां खेली और अपनी टीम को एक ऐतिहासिक जीत दिला दी।